Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में TCS my NQT 2021 का फुल Registration Process मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। काफ़ी सारे दिन से कैंडिडेट्स के काफ़ी सारे डाउट्स आ रहे हैं कि सर आप एक फुल Registration Process video बनाइए जिसमें आप हमें बताइए कि NQT को कैसे परचेस करना है, इसी के साथ साथ डिफरेंट NQT को हम परचेस करेंगे तो किस हिसाब से हमें payment हमारा कहाँ शो होगा, इसी के साथ साथ हम registration कैसे कंफर्म कर सकते हैं, कोई Confirmation Mail आता है TCS की तरफ से, पूरा आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Start से लेके एंड तक की सारी प्रोसेस बताऊंगा, registration कैसे कंफर्म कर सकते हैं ये भी बताऊंगा। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, आपको सबसे पहले ये जो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको यहाँ पे TCS national qualifier test की यहाँ पे लिंक है, इस लिंक पे आना है। ये TCS का ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे आप registration कर सकते हैं। सबसे पहले आप अगर एक नई आईडी है, जैसे आपने गूगल से लॉगिन किया या आपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से लॉगिन किया या फिर आपने सिर्फ आईडी से लॉगिन किया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जितनी भी प्राइवेसी पॉलिसी है सबको एक्सेप्ट एक्सपेक्ट करना एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे ये टर्म्स ऑफ यूज है, अब आप यहाँ पे ओके कर देंगे तो इस टाइप से पूरा ये आपकी आईडी खुल। तो दोस्तों, जैसे मेरे एक फ्रेंड है, उनका मुझे registration करना है, तो उनकी आईडी मैंने यहाँ पे कंसीडर करी है इस वीडियो में। इसी के साथ साथ सारी स्टेप्स मैं आपको Start से लेके एंड तक समझाने वाला हूँ। देखिए, आप पूरा जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे अपनी आईडी लॉगिन कर ली गूगल से, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म किसी से भी, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे आए, यहाँ पे आने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा कि TCS NQT your gateway to thousand of top jobs, limited registration, registration 20 अप्रैल को क्लोज हो जाएंगे, उसके पहले करने, डेट जो है फर्स्ट मई और थर्टींथ मई है। अब रजिस्टर नाउ पे जाते हैं, तो देखिए जैसे ही हम रजिस्टर नाउ पे जाएंगे, जैसे यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे आए, अगर आप बीई बीटेक कैंडिडेट हैं, जैसे कि आप अगर 21 में पास आउट हो रहे हैं, 2019 से 2022 batch यहाँ पे एलिजिबल है। अगर आप बीई बीटेक हैं कम किसी भी ब्रांच में जैसे, और अगर आपको TCS में जो TCS इंटरव्यू के लिए मींस जो NQTs रहती है उसमें दो NQT सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है, एक एटीट्यूडनल, एक Cognitive Skills, एटीट्यूडनल नहीं Cognitive Skills, और सब्जेक्ट NQT में IT Programming. तो अब दोस्तों जैसे कि आपको Cognitive Skills जो है, जैसे आप अगर एक नई कैंडिडेट है तो Cognitive Skills खरीदना बहुत ही आपको जरूरी है, क्योंकि अगर आपके पास स्कोर कार्ड नहीं है, अगर स्कोर कार्ड है, बहुत अच्छा स्कोर है तो खरीदने की जरूरत नहीं है। और IT Programming, और अगर आप डिफरेंट बैचेस या ब्रांच से बिलोंग करते हैं कोर्सेज से, जैसे कि बीटेक, बीएससी, बीसीए, इन सब कोर्सेज से करते हैं तो आप इंडस्ट्री NQT में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ले सकते हैं। इसमें कंप्यूटर बेसिक स्किल्स, अकाउंटेंट, आपका जो भी कोर्स है उस हिसाब से मैं आपको दो NQT यहाँ पे परचेस करके बताऊंगा, एक Cognitive Skills और एक IT Programming. तो देखिए हम इसे बाय नाउ पे करते हैं। अब इस टाइप से हमारा ये जो है पूरा पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें हमें हमारी सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी। फटाफट से अब मैं ये पर्सनल डिटेल्स फिल कर देता हूँ और फिर इसे ओके करते हैं।
ओके सो फ्रेंड्स, आपको अपनी डिटेल्स सबसे पहले फिल करनी है। जैसे ही आप अपनी डिटेल्स फिल कर लेंगे तो आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपका कॉलेज का नाम, फिर आप कौन सी डिग्री कर रहे हैं, इसी के साथ साथ एग्जामिनेशन डिटेल में दो मोड है एग्जाम के, एक तो ऑनलाइन है जो आप अपने घर से दे सकते हैं और एक इन सेंटर है। ठीक है, तो अब इन सेंटर में आप सबसे पहले हम ऑनलाइन देख लेते हैं। ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए आप अपने टेस्ट से घर से भी दे सकते हैं, किसी भी लोकेशन से दे सकते हैं, पर आपके सिस्टम से रिक्वायरमेंट कुछ होना चाहिए, जैसे कि विंडोज उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, वर्जन उन्होंने यहाँ पे स्पेसिफाइड नहीं किया, गूगल क्रोम ब्राउजर होना चाहिए। इसी के साथ साथ यहाँ पे टू एम बी पी एस की इंटरनेट कनेक्टिविटी है, एक वर्किंग वेबकैम है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है कि आप लोगों ने ये डिक्लेयर करा है कि आपके पास जितनी भी सिस्टम रिक्वायरमेंट है इंडिकेटेड है यहाँ पे वो है। इसी के साथ साथ TCS की तरफ से जो आईआरसी टेस्ट होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर रेडीनेस चेक, उसमें आप ये चेक कर सकते हैं कि पूरा जो टेस्ट है उसका एनवायरनमेंट कैसा है। इसी के साथ साथ वहाँ पे जो टेस्ट का मीन्स पूरा इंटरफेस रहता है वो आपको पूरा अच्छे से पता चलेगा कि कैसे आपको लॉगिन करना है, फिर आप कैसे टेस्ट दे सकते हैं एक मॉक टेस्ट की तरह। तो जब भी अगर TCS आयन की तरफ से प्लान होता है तो आप कंफर्म कर रहे हैं कि मैं एग्जाम ऑनलाइन दे रहा हूँ। अगर आपको इन सेंटर देना है तो जैसे ही आप इन सेंटर पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे स्टेट सिलेक्ट करने, फिर सिटी प्रेफरेंस सिलेक्ट करनी है, इसी के साथ साथ डिसेबिलिटी नहीं है, फिर इसी के साथ साथ ऑनलाइन पे जैसे अभी हम सिलेक्ट करते हैं क्योंकि most of the candidates online ले रहे हैं, तो हम जैसे ऑनलाइन पे करते हैं और मैं ये डिक्लेयर करता हूँ, फिर आपको क्लिक हर टू अपलोड, आपका फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है जो कि मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। एक सही साइज का होना चाहिए, पासपोर्ट साइज रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप अपना जो फोटो है वो भी लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, अपलोड हो जाना चाहिए। कैप्चा आपको वेरिफिकेशन करना है, यहाँ पे डिक्लेरेशन करना है और सबमिट करना है। अब देखते हैं कि नेक्स्ट प्रोसेस क्या होती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस हो चुकी है। यहाँ पे लिखा आ गया है कि your application form has been successfully submitted, click on click to proceed button on the form and make the payment. Your NQT registration number is this. You will receive login credential for exam protected और hall ticket in the mail ID you can given in the registration form two days prior to the date of exam. दो दिन पहले हमें जो सारी डिटेल्स है वो आ जाएगी। इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जब तक आप payment नहीं करेंगे आपको हॉल टिकट नहीं आएगा। तो अब payment की प्रोसेस पे चलते हैं। ये पूरा हमारी डिटेल्स है, कैसे डिटेल्स भरनी है बता दिए। अब क्लिक टू प्रोसीड करना है। क्लिक टू प्रोसीड में ये देखिए NQT cognitive skills is the first step. अगर आप एक नई कैंडिडेट भी हैं, आप अगर एक भी बार आपने पहले कभी NQT नहीं दी है, इस बार दी है, तो भी आपको NQT cognitive को परचेस करना पड़ेगा क्योंकि ये मैंडेटरी। अगर पुराने कैंडिडेट है और आप अपना स्कोर बढ़ाना चाहते हैं कॉग्निटिव में तो खरीद सकते हैं, नहीं तो परचेस करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप एक नए कैंडिडेट है, क्योंकि मेरे जो फ्रेंड है वो अभी नए से शुरुआत से पूरा कर रहे हैं, इसीलिए हमें कॉग्निटिव करना है। तो ये प्रोडक्ट डिटेल्स आपको यहाँ पे जाके मिल जाएगी, पूरा प्रोडक्ट है। अब आपको यहाँ पे बाय नाउ करना है। अब बाय नाउ आप जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले डिटेल्स आएगी, जैसे आप डिटेल्स सेव कर देते हैं तो ये इस टाइप से हो जाएगा। क्लिक टू प्रोसीड करना है, प्रोसीड करेंगे। अब प्रोसीड टू पे। अब देखिए दोस्तों इस टाइप से पूरा पेज ओपन हो जाएगा।
इसमें आपको पे नाउ करना है। अब यहाँ पे payment आपका इनिशिएट होगा, payment गेटवे पे ये हमें ले जा रहा है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो payment है वो कैसे प्रोसेस हो रहा है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है मीन्स आपको ये अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आप जैसे यहाँ पे हम यहाँ पे अभी मोबाइल नंबर डाल देते हैं और फिर यहाँ पे हम प्रोसीड करते हैं। ठीक है, तो अब प्रोसीड करने तो यहाँ पे चार ऑप्शन आएंगे, एक कार्ड का आएगा, यूपीआई का आएगा, नेट बैंकिंग का आएगा, वॉलेट का आएगा। अब फटाफट से आप यूपीआई से आप अपने आपके पास जो भी सूटेबल हो, जैसे card, UPI, net banking, wallet, आप उससे कीजिए। मैं फटाफट से इसे करके आपको नेक्स्ट प्रोसेस पे ले जाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जैसे अभी मैंने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे कर दिए हैं, मीन्स यहाँ पे मैंने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे कर दिए हैं इससे रिलेटेड, Cognitive से रिलेटेड। तो इस टाइप की एक स्लिप जनरेट हो जाएगी जिसे आप प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑर्डर आईडी ये मिल जाएगी, फिर टोटल आइटम्स ये रहेगा आपका कि स्टेटस सक्सेस रहेगा, फिर आप ट्रांजेक्शन आईडी देख सकते हैं किससे आपने पे किया है और आपके टोटल प्रोडक्ट हैं। तो जैसे अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और अब मैं यहाँ पे जाऊंगा और रिफ्रेश करूंगा तो मैं यहाँ पे देखूंगा कि क्या मेरा प्रोडक्ट आ चुका है। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है मेरा Cognitive का प्रोडक्ट है वो यहाँ पे शो कर रहा है। ये दो प्रोडक्ट है, ये अलग है, यहाँ पे मुझे Cognitive का प्रोडक्ट शो कर रहा है। अब मैं यहाँ पे और जाके देख सकता हूँ कि मेरी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में क्या है, मतलब अभी तक जो जो मैंने ट्रांजेक्शन करे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी मैंने प्रोडक्ट जो है उसको ऑर्डर किया था, जो कि अभी ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को अभी थोड़ी ही देर पहले हुआ था, हम अभी वीडियो में कर ही रहे थे। आप यहाँ से अपनी इनवॉइस डाउनलोड कर सकते हैं जा, जाके, और ये पूरा कंफर्म हो चुका है। यहाँ पे आप अगर कंप्लीटेड में भी जाएंगे तो भी आपको यहाँ पे ये पूरा शो हो जाएगा। यहाँ पे इनकम्प्लीट फेल्ड रिफंड का कोई ऑप्शन अलग रहते हैं, पर यहाँ पे कंप्लीटेड में आपको पूरा हो जाएगा और आप यहाँ पे अपनी इनवॉइस जो है वो भी जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको ये पूरा जो है वो प्रोडक्ट आ जाएगा। तो आपने ये प्रोडक्ट खरीद लिया, अब आपको यहाँ पे आ गया। अब देखिए, अब हम डैशबोर्ड पे चलते हैं फटाफट से और अब हम देख लेते हैं कि NQT प्रोडक्ट में हमें वापस से क्या दिखा रहा है। जैसे हम यहाँ पे गए और अब यहाँ पे जाने के बाद हमने क्या करा, हमने ये NQT प्रोडक्ट में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सब्सक्राइब्ड ऑप्शन शो हो गया है। सब्सक्राइब्ड ऑप्शन का शो होने का ये मतलब है कि आपने इस प्रोडक्ट को परचेस कर लिया है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, बाय नाउ और एक्टिवेट नाउ। अब देखिए, जब भी हम एक्टिवेट नाउ पे जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं आता है दोस्तों कि जैसे मान लीजिए अब उन्होंने बोला कि ये इंटर लाइसेंस कोड, तो TCS की तरफ से ऐसा कोई लाइसेंस कोड अभी भेजा नहीं जा रहा है जिससे कि हम इसे डायरेक्ट एक्टिवेट कर सकें। पर अगर हम इसे एक बार मेल आईडी पे भी चेक कर सकते हैं कि TCS की तरफ से अगर मेल आईडी पे कोई Activation प्रोडक्ट का कोड आता है, या फिर अगर हम बात करें Activation Code की, तो अगर हमें कुछ Activation Code आता है तो हम देख सकते हैं। पर हमें TCS ION की तरफ से एक मेल आ जाता है कि your order has been place successful. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि hello Priyanka, you have successfully completed your product subscription. यहाँ पे अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऑर्डर आईडी ये है, इस टाइप से हमने पूरा कर दिया है। अब यहाँ पे माई डैशबोर्ड जाके, माई डैशबोर्ड पेज में जाके हम देख सकते हैं कि हमारा ऑर्डर जो है वो सक्सेसफुल हो गया है। तो अब एक चीज बताऊं, यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको कोई भी ऑर्डर जो है उसको एक्टिवेट करने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो गया है, सब्सक्राइब्ड शो कर रहा है, क्योंकि अभी TCS की तरफ से ऐसा कोई लाइसेंस कोड या वो नहीं भेजा जा रहा है कि जिससे आपका प्रोडक्ट जो है वो एक्टिवेट हो जाए। अगर वो फ्यूचर में कभी आगे आता है तो आप देख सकते हैं। तो इस टाइप से कर लिया। अब हम चलते हैं और फटाफट से खरीद लेते हैं IT programming भी, क्योंकि हमें TCS national qualifier test के साथ जो हमारी Cognitive Skills है उसके साथ हमें एक और खरीदना है। जैसे मैं आपको सब्जेक्ट NQT का बता रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग किसी दूसरी NQT का भी परचेस कर सकते हैं। ठीक है, आपने सेव कर दिया, your application form successfully submitted आ गया, क्लिक टू प्रोसीड करा, यही आपको पूरी प्रोसेस सेम करनी है। प्रोसीड टू पे करा, पे नाउ करा, अब फिर आपको वापस से अपना यहाँ पे payment करना है। तो वापस से जैसा सेम प्रोसेस है वैसी की वैसी सेम प्रोसेस करनी है। फटाफट से सेम प्रोसेस करते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि IT programming का जो है वो भी हमारा ऑर्डर पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे स्टेटस सक्सेस लिखा हुआ आ रहा है। अब हम इसे क्लोज करते हैं जैसा कि हमने देखा, और यहाँ पे हमारे दो प्रोडक्ट आ चुके हैं, एक IT programming आ गया है और एक Cognitive Skills आ गया है। दोनों की रिक्वेस्ट प्रोसेस दिखा रही है। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे जाके देख लेते हैं NQT की वेबसाइट पे कि किस टाइप से हमें जो है वहाँ पे हमारा सब्सक्राइब्ड लिखा हुआ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि हमने इसे परचेस कर लिया है। अब सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, registration process को कैसे हम कंप्लीट समझे। रजिस्टर नाउ पे हम गए थे, हमने हमारी सारी डिटेल्स फिल कर दी है। यहाँ पे एक बात लिखी आ रही है कि your application form has been submitted successfully. जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है सक्सेसफुली। जब हमने देखा था कि TCS की वेबसाइट पे हम गए थे, वहां पे एक और बार ले जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको एक और मेल आ जाएगा TCS की तरफ से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि your order has been place successfully, ये IT programming का है। आपको मेल भी आ जाएंगे, डैशबोर्ड में भी पूरा पता चल जाएगा। इसी के साथ साथ जैसे कि आपको कैसे कंफर्म करना है हमारा registration हो चुका है नहीं हो चुका है। देखिए यहाँ पे पढ़ रहे हैं आप, your application form has been successfully submitted, यही मतलब है आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट हो गया है सक्सेसफुली। पर जब तक आप payment नहीं करेंगे आपको हॉल टिकट नहीं आएगा। तो जो payment की प्रोसेस बताई है वो पूरी करनी है। इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कि if you have attempted any NQT the score tab card will be visible to you score card. अगर आपने कभी भी करी होगी NQT पहले अभी, तो स्कोर कार्ड यहाँ पे अवेलेबल होगा। और अगर अटेम्प्ट नहीं करी होगी कोई भी NQT स्कोर तो यहाँ पे कुछ भी विजिबल नहीं होगा। और अगर एक भी करी है और जो लेटेस्ट स्कोर है वो ही यहाँ पे जो है आपका शोन होगा। तो इस टाइप से आप मान सकते हैं कि पूरा आपका जो है registration कंप्लीट हो चुका है, पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, बस हॉल टिकट आ जाएगा। एक चीज बताना चाहता हूँ, जब भी IRC से रिलेटेड कोई मेल आएगा, कोई भी डिटेल आएगी, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, चैनल पे बताऊंगा। पर आप देख सकते हैं हमारे दोनों प्रोडक्ट जो हैं वो सक्सेसफुली परचेस हो चुके हैं। ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में हम कंप्लीटेड में जाके देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे जो टोटल दोनों ऑर्डर हैं वो प्लेस्ड हो चुके हैं, जैसे कि IT programming और ये Cognitive Skills. तो दोस्तों इस टाइप से आज की वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।
आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Daily job update, freshers video, कुछ भी डाउट है comment section में मुझसे पूछिए। आपको और वीडियो के सजेशंस देने, आपके कमेंट मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल हैं। इसी के साथ साथ कुछ भी डाउट आ रहा है comment section में पूछिए। Thanks for watching the video.